हेलो एवरीवन, हाय, कैसे हैं आप सब लोग दोस्तों। मेरा नाम है उर्वशी जोशी एंड ये है मेरा channel triple three Highpriestess. दोस्तों आज का जो वीडियो है वो कुण्डलिनी शक्ति के ऊपर है और टॉपिक है क्या कुण्डलिनी जागृत करनी चाहिए। तो ये जो क्वेश्चन है बड़े सारे लोग मुझसे पूछते हैं कि मैम फ़लाने फ़लाने गाइड ने हमको ये गाइड किया है कि कुण्डलिनी जागृत कर लो। अब जिन डिज़ायर्स में कुछ लोग फंसे हुए हैं वो डिज़ायर उनकी फुलफिल्ड नहीं हो पा रही। कई चीज़ें क्रियाकांड करने के बावजूद भी जो है, मतलब जैसे लॉ ऑफ अट्रैक्शन टेक्निक्स लगा ली, एनर्जी सेंड कर दी, बहुत कुछ कर दिया, परंतु फिर भी उनकी वो डिज़ायर फुलफिल्ड नहीं हो पा रही है। तो कहीं कहीं पे किसी किसी ने उनको जो है गाइडेंस देना शुरू किया कि भाई एक काम करो, कुण्डलिनी जागृत कर लो, जो तुम चाहते हो फिर होने लगेगा। तो कई बारी ना लोग आते हैं और कहते हैं कि मैम हम काफ़ी लंबे समय से जो है ना बहुत कुछ कर रहे हैं और हमने इधर उधर यहाँ यहाँ से गाइडेंस ली है, हमारा आ, ये ये सीन है और हमें अब गाइडेंस दी जा रही है कि आप अपनी कुण्डलिनी जागृत कर लो, पर थोड़ा सा हमें ना फियर हो रहा है, तो एक सेकंड ओपिनियन हम आपका भी चाहते हैं, तो आप बताएं, तो क्योंकि थोड़ा सा हमें डर लग रहा है इस चीज़ को लेके। तो देखो, मतलब मैंने ये नोटिस करा कि कुण्डलिनी जागृत ये इसलिए करना चाह रहे हैं कुछ लोग क्योंकि इनकी ना कोई डिज़ायर्स है, लो वाइब्रेशंस में हो रखे हैं और कोई कोई ऐसी डिज़ायर है जिन्होंने इनको पकड़, मतलब मतलब जिस चीज़ ने इनको पकड़ के रखा हुआ है, बांधा हुआ है बहुत ज़्यादा स्ट्रांगली, और उस इच्छा के चलते या उस इच्छा की पूर्ति के लिए एक्चुअली में ये कुण्डलिनी जागरण करना चाह रहे हैं, कुण्डलिनी शक्ति को जागृत करना चाह रहे हैं अपने अंदर। ठीक है, तो इसका जवाब खैर इनको भी मैंने दिया ही है और मैं आप लोगों को भी आज अपना ओपिनियन थोड़ा सा बताना चाहती हूँ। हर किसी के अपने अलग अलग ओपिनियंस होते हैं, मेरा क्या है वो मैं आपके साथ इस वीडियो में शेयर करूँगी। ठीक है, तो सबसे पहले हम कुण्डलिनी शक्ति को समझेंगे। कुण्डलिनी एक दिव्य शक्ति है जो सर्प की तरह साढ़े तीन फेरे लगाकर शरीर के सबसे नीचे के चक्र यानी कि मूलाधार रूट चक्र में स्थित है। जब तक यह इस प्रकार से नीचे रहती है तब तक वो व्यक्ति सांसारिक विषयों की ओर भागता रहता है। परंतु जिस व्यक्ति की कुण्डलिनी शक्ति जागृत हो जाती है उसकी शारीरिक और मानसिक ऊर्जा बहुत बढ़ जाती है। व्यक्ति खुद में शक्ति और सिद्धि का अनुभव करता है। कुण्डलिनी जागृत होने के बाद जो प्रमुख लक्षण होते हैं वो कुछ इस प्रकार से हैं। रूट चक्र यानी कि मूलाधार चक्र में स्पंदन, वाइब्रेशंस वगैरह होना, शरीर में कपकपाहट, कपकपी महसूस होना, गहरी श्वास का आना व जाना, बिना बात के बिना इच्छा के अचानक बहुत ज़्यादा रोने लगना या फिर बहुत ज़्यादा हंसी आना, मन का बाहवा विचारों से यानी कि बाहरी विचारों से शून्य होना, विभिन्न नादों का स्वर सुनाई देना, रीढ़ की हड्डी में स्पंदन, मेरुदंड में स्पंदन, एक अजीब सा नशा महसूस हो रहा, शरीर में हल्कापन, दिव्यता का भाव आदि महसूस होना। इन लक्षणों से आप समझ सकते हैं कि कुण्डलिनी जागृत हो रही है। इसके अलावा भी कई सारी चीज़ें और हैं जो आप महसूस कर सकते हैं, परंतु ये कुछ प्रमुख थी। इस विषय को लेके मैंने पहले भी वीडियोस बनाए हैं और आज का जो विषय है वो ये है कि क्या कुण्डलिनी जागृत करनी चाहिए और इस पर मेरा क्या ओपिनियन है। तो मेरा मानना यह है कि परमात्मा ने, प्रकृति ने हर चीज़ को बहुत ही ब्यूटीफुली डिज़ाइन किया है। हर चीज़ का अपना एक समय होता है, है ना। और मुझे लगता है कि जब जिस चीज़ का समय है, परमात्मा ने, प्रकृति ने जब जिस चीज़ को डिज़ाइन किया है उसको अपने आप प्राकृतिक तौर से उसी वक्त होने देना चाहिए। तो मेरा मानना यह है कि अपने आप से कुण्डलिनी जागृत नहीं करनी चाहिए। जब आपका समय होगा इस चीज़ के लिए तो अपने आप ही ये प्रोसेस होना शुरू हो जाएगा। जितने लोगों की एक्सीडेंटल अवेकनिंग हुई है तो उन्होंने अपनी जागृत थोड़ी ना करी है, उनका वो समय था, प्रकृति, नेचर, परमात्मा खुद चाहते थे कि इस टाइम पीरियड में ये व्यक्ति जागे, और ऐसे ही नहीं जगाया, उसका कोई प्रमुख कार्य भी जुड़ा हुआ है। परंतु उस प्रमुख कार्य तक पहुँचने के लिए पहले उसे वो सारे कर्मों को जो उसके अंदर फंसे हुए हैं, सारे बुरे कर्म जो उसके चक्रास में फंसे हुए हैं, उनको रिलीज़ करना होगा। तो उसकी तो फिर अपनी एक इंटरनल यात्रा है, और उस यात्रा में वो किस तरीके से उनको रिलीज़ करता है, क्या-क्या नहीं उसके अनुभव होते हैं, क्या-क्या सीखता है, क्या-क्या रियलाइजेशंस होती हैं। और पिछले ढाई सालों में बहुत सारे लोगों के साथ मेरा बातचीत हुई और जो चीज़ मैंने नोटिस करी वो ये थी कि मैंने देखा कि बहुत सारे लोग उनकी अवेकनिंग के बाद, यानी कि उनकी कुण्डलिनी जागृत, एक्सीडेंटल अवेकनिंग जो हुई उनकी, उसके बाद जो है बहुत सारे लोगों के जीवन में बहुत ब्यूटीफुल ट्रांसफॉर्मेशन आया। उनका ज्ञान बढ़ा, उन्हें कई सिद्धियाँ प्राप्त हुई और वो किसी पर्पस से जुड़े हुए हैं और बहुत शांति से उस कार्य को कर रहे हैं और ह्यूमैनिटी को बहुत कुछ, बहुत कुछ कर रहे हैं इंसानियत के लिए। इसके विपरीत मैंने ये देखा कुछ लोगों की के साथ जिनकी एक्सीडेंटल अवेकनिंग हुई और वो बहुत हड़बड़ा रखे हैं, उनको मेंटल डिसऑर्डर्स हो रखे हैं, वो पागल हो रखे हैं, उनकी सेक्सुअल ऊर्जा बहुत बड़ी हुई है, या बहुत बुरा हाल हो रखा है, और या तो फिर उनका सब कुछ बर्बाद हो रहा है, रिश्ते नाते सब ख़त्म हो गए हैं, अकेले पड़ गए हैं, जॉब नहीं है, कुछ नहीं है, मतलब बिल्कुल ही उनका ग्राफ बहुत ही ज़्यादा लो पे चला गया है। तो इस चीज़ को भी मैंने समझा कि ऐसा क्यों हुआ कुछ लोगों के साथ कि अवेकनिंग हुई कुछ लोगों की, कुछ लोग बहुत, कुछ लोगों का ग्राफ बहुत ऊपर गया कि वो उनमें ट्रांसफॉर्मेशन आई, उन्हें कई सिद्धियाँ प्राप्त हो रही हैं, उन्हें वो ह्यूमैनिटीज़ के लिए, इंसानियत के लिए काम कर रहे हैं, सोल पर्पस कर रहे हैं, साथ साथ खुद को निरंतर हील कर रहे हैं, और भी ज़्यादा अपनी एनर्जी को ऊपर उठाने की कोशिश कर रहे हैं, और भी अपने चक्रास को क्लेंस कर रहे हैं, हर वक्त ऑब्जर्वेशन में है, हर वक्त अवेयरनेस में है, हर वक्त खुद को नोटिस कर रहे हैं कहाँ पे वो गलत जा रहे हैं, कहाँ पे क्या काम करना है खुद के ऊपर। इसके विपरीत कुछ लोग हैं जो बिल्कुल ही मतलब डूबे पड़े हैं, नशे में हैं, एडिक्शंस में हैं, बर्बाद हो रहे हैं। इसका कारण है, इसका कारण है जिस भी टाइम पीरियड में इन लोगों की अवेकनिंग हुई है, इससे पहले का, मानो किसी स्त्री की, किसी पुरुष की तैंतीस साल में अवेकनिंग हुई है या पचास साल में अवेकनिंग हुई है, तो पहले उसके क्या संस्कार रहे हैं, क्या रहा है उसके जीवन में, उसकी मतलब किस तरीके का उसका मानसिकता रही है, इस पे भी बहुत डिपेंड करता है। मतलब जो वो पीरियड आता है ना जिसमें अवेकनिंग के बाद जो दो तीन चार साल जिसमें कि व्यक्ति खुद के ऊपर काम करता है, तो अगर उससे पहले वो काफ़ी कर्मठ रहा है, काफ़ी सच्चा साफ रहा है, तो मैंने देखा है कि ऐसा व्यक्ति बहुत अच्छा काम कर लेता है अवेकनिंग के बाद खुद के ऊपर। परंतु अगर किसी के विचार पास्ट में बहुत ज़्यादा ख़राब रहे हों या गलत चीज़ों में जो व्यक्ति बहुत ज़्यादा रहा हो, लालची बहुत ज़्यादा रहा हो और गलत चीज़ें उसके अंदर बहुत रही हों, तो मैंने देखा है कि अवेकनिंग के बाद ज़्यादातर वो काफ़ी उनको परेशानियों का सामना भी करना पड़ता है। उनके खुद के ही जो विचार थे या संस्कार थे, कहीं ना कहीं वो उनके ऊपर भारी पड़ने शुरू हो जाते हैं। खैर, मेरा मानना ये है कि परमात्मा प्रकृति ने हर चीज़ बहुत ब्यूटीफुली डिज़ाइन की है और हर चीज़ का एक समय निर्धारित किया है, है ना। तो अगर हम उस चीज़ को उसी समय पर होने दें, है ना, तो वो परमात्मा की मर्ज़ी से हो रहा है। पूरा डिवाइन प्रोटेक्शन, डिवाइन गाइडेंस सब कुछ आपको उस वक्त मिलता है। परंतु आप किसी लालचवश या किसी पता नहीं क्या डिज़ायर, उसके चलते आप उस चीज़ को लेके बहुत ओवर एक्साइटेड हो और पहले ही आप उस चीज़ को करना चाहते हो, तो मुझे नहीं लगता कि ये सही है, ठीक है ना। और हाँ, पर एक चीज़ है कि अगर आपकी तरफ ये चीज़ें आ रही हैं, जैसे कुंडलिनी के बारे में चीज़ें आपके पास पहुँच रही हैं, तो ये तो हंड्रेड परसेंट तय है कि ये चीज़ आपके साथ नेचुरल वे में घटित होगी आने वाले सालों में, क्योंकि ये चीज़ें पहुँचती उन्हीं के पास हैं जिनके जीवन में ये चीज़ें होनी हैं। तो आप उस समय का इंतज़ार करें जब ये चीज़ें घटित होंगी। तो उससे पहले आप इसको लेके स्टडी करें कि जब ये होता है तो किस प्रकार की चीज़ें एक्सपीरियंस होती हैं। तो आप स्टडी करें, पढ़ लें इन सब चीज़ों से रिलेटेड बातें, ताकि आपके साथ भविष्य में ये चीज़ें कभी घटित हो तो जो है आपको पता हो कि अच्छा चलो अब ये जो है स्टार्ट हो गया और इस समय पर क्या-क्या करना चाहिए। ध्यान और योग तो करना ही चाहिए, सात्विक फूड लेना चाहिए, साथ के साथ मंत्र चैंटिंग्स डेली होनी चाहिए, पूजा पाठ होना चाहिए, नकारात्मक लोगों से थोड़ा दूर रहना चाहिए। और उस दौरान जब आपकी कुंडलिनी अवेकन होना शुरू हो गई है तो उस वक्त किसी अच्छे गाइड, अच्छे गुरु के संपर्क में भी रहना चाहिए, ताकि वो आपको पग पग पे गाइड कर सके कि ये जो आपके साथ घटित हो रहा है ये क्या है और अब आपको आगे क्या करना है। ठीक है, तो the point इसकी ये चीज़ आपको अपने आप से ट्राई नहीं करनी चाहिए, ठीक है ना। नेचर, प्रकृति, परमात्मा ने हर चीज़ को बहुत ब्यूटीफुली डिज़ाइन किया है और हर चीज़ का एक वक्त निर्धारित किया है, तो उस चीज़ को उसी वक्त होने दें। ठीक है, हो सकता है ये चीज़ें आपकी ज़िंदगी में आज मतलब कहीं से आप सुनो और आपको बहुत ज़्यादा अट्रैक्शन हो रही है, आपको बहुत ज़्यादा मन कर रहा है, आपको बहुत ज़्यादा इस चीज़ से कनेक्टिविटी फ़ील हो रही है, इस कुंडलिनी शब्द से ही आपको बहुत ज़्यादा हो सकता है ऐसा, परंतु ये इसलिए हो रहा है क्योंकि आगे चल के कहीं ना कहीं आपके साथ ऐसा कुछ घटित होना है, मतलब आपकी जागृत होनी है, तभी आपको इतनी कनेक्टिविटी हो रही है। तो आपने उस वक्त का इंतज़ार करना है और उससे पहले सिर्फ आपने इसको लेके आप जितना पढ़ सकते हो कि जितना भी रिसर्च कर सकते हो वो करो, पर ये एक्सपेरिमेंट मत करो खुद के ऊपर समय से पहले। स्टडी करो इस टॉपिक को, इसके बारे में जानो, कुंडलिनी शक्ति के जागृत होने के बाद कैसे, कौन सी क्या चीज़ें हैं जिनको आपको उस समय पर करना चाहिए जो कि आपको मदद कर सकती है आपके चक्रास को क्लेंस करने में और आपकी कुंडलिनी शक्ति को और ऊपर उठने में। इन सब चीज़ों को लेके आप पढ़ो, लेकिन एक्सपेरिमेंट मत करो समय से पहले खुद के ऊपर। ओके, यूट्यूब पे आजकल बहुत सारे लोग हैं बहकाने वाले या कुछ भी अनशन गाइडेंस देने वाले। इन लोगों की बातों में फंस के अपनी ज़िंदगी को खेल मत बनाओ या रिस्क में मत डालें आप, है ना। हमें पता है कि हर चीज़ का ब्यूटीफुली परमात्मा ने एक वक्त निर्धारित कर रखा होता है।
और अगर आपके पास तक ये टॉपिक आ रहा है, आप इस शब्द को सुन के, इस टॉपिक को सुन के बहुत ज़्यादा एक्साइटेड से भी हो जाते हो तो मुझे हंड्रेड परसेंट लगता है कि ये घटित होगा आपके जीवन में। ठीक है ना? परफेक्ट टाइम पे जब उसका सही समय होगा। जितनी मैंने पौने तीन साल में रिसर्च करी है इस टॉपिक पे, मुझे ये भी मालूम है कि ये किसी व्यक्ति की ज़िंदगी में कब घटित होता है। जो भी मैंने ओवरऑल रिसर्चेस करी हैं बहुत सारी इन सारे टॉपिक्स पे, मुझे ये भी मालूम है कि ये कब घटित होता है और डेफिनेटली आने वाले समय में मैं वो चीज़ें भी शेयर करूँगी आपके साथ इस प्लेटफॉर्म पे कि ये कब घटित होता है किसी व्यक्ति की ज़िंदगी में। सो, अभी के लिए बस यही था मेरा वीडियो कि ऐसे खुद के साथ एक्सपेरिमेंट्स मत करें, ठीक है? और जब इस चीज़ का परफेक्ट राइट टाइम होगा तब ये चीज़ डेफिनेटली आपके साथ घटित होगी और तब जो आपने ऑलरेडी इस चीज़ को लेकर जो स्टडी कर रखा है या रिसर्च कर रखा है तो उस टाइम पीरियड में आप जो भी प्रैक्टिसेस करोगे डेफिनेटली वो आपको हेल्प करेगी आपके चक्रास को क्लेंस करने में और आपकी शक्ति को ऊपर उठने में, जिससे कि आपके अंदर का ज्ञान बढ़ेगा, डार्कनेस हटेगी, कॉन्शियसनेस लेवल हाई होगा, परमात्मा से और ज़्यादा कनेक्ट हो जाओगे और ज्ञान का भंडार बन जाओगे और ज़रूर किसी अच्छे कार्य से भी आप जुड़ने लगोगे, क्योंकि वो व्यक्ति जिसके अंदर से डार्कनेस हटने लगती है वो फिर अच्छे ही कार्यों से जुड़ने लगता है, वो ज्ञान से ही जुड़ने लगता है, वो प्रकाश ही फैलाने लगता है। सो वक्त इंतज़ार करो उस वक्त का, ना कि एक्सपेरिमेंट करो खुद के ऊपर, ठीक है? ये था मेरा आज का video. Thank you so much, bye bye, take care.